एवन हॉस्पीचल, डॉक्टर बी एकेश चंद्र, MBBS, MD, पिडियाट्रिक, बाल्य एवं शिशु विशेशग्य, हमारा पता है सोनकर सिटी LIC आफिस के पास बिलासपूर रोड मुगेली, मुबाइल नंबर 7999-875-001 कबर मुगेली जिले का, जहां पर लगातार जैविक खात को बढ़ावा देने, शाषन प्रशाषन के द्वारा विभिन्र योजनाय संचालित की जा रही है इस दोरान किसानों को जैविक खात के प्रती जागरूप करने, गाउं गाउं में जैविक खात सम्मेलन आयुजित किया रहा है इसी कड़ी में मुगेली जिला के ग्राम नूनिया कछार में, एक नॉम्बर को जैविक खात सम्मेलन आयुजित किया गया जिसमें गाओं के टॉप किसानों को एक एक हजार देकर प्रुपसाहित करते हुए जैविक खात के उपयोग को बढ़ावा देने की बातें खादी विभाद द्वारा करी गई आपको बता दे इस पूरे क्षेत्र में जैविक खाद को बढ़ावा देने का प्रयास क्षेत्र के छोटे बड़े किसानों द्वारा लगातार किया जा रहा है और यही वज़ा है कि इस पूरे क्षेत्र में फसलों की पैदावार में बढ़ोतरी देखी जा रही है वैसे भी मुगेली जिला अपने काली वं उपजाव मिट्टी के नाम से पसिद्ध है इस मिट्टी में हर प्रकार के फसलों को उगाया जाना संभव है बस जरूरी है इस मिट्टी को सही उरवरता देने की और यही वज़ा है कि जैविक खाद का वर्तमान में बदलते हालातों ने किस्तानों को कृत्रिम खाद की उपियोगिता को बढ़ावा दिया है जिसकी वज़ा से मिट्टी की उरवरता क्षमता में कमी देखी जा रही है यही वज़ा है कि क्रिशी विभाद के द्वारा लगातार जैविक खाद को बढ़ावा देने प्रयास किया जा रहा है और इसी कड़ी में नुनिया कच्छार में संपन्न हुए जैविक खाद सम्मेलन में ग्राम के टॉप किसानों को सम्मानित किया गया इस पूरे कारिक्रम में महेंदर निशाद, राजेश निशाद, संतराम निशाद, जन्नु निशाद, श्यामलाल, गोपाल, रामलाल, खेलावन, जेठुल, ठुकेल, सरोज, गनेश, संतन, विनोध, खेमचन और कोटवार आधी उपस्तित रहे ब्यूरो रिपोर्ट आर जे रमजाजर